Hello everyone, welcome to GovtJobKaro. So आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लेटेस्ट current affairs के बारे में। आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगी कि कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। सो, इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। सो, जैसे कि आप सबको पता है आज है एटीन्थ ऑफ August 2021 और आज के current affair में आपका सबसे लेटेस्ट क्वेश्चन बनता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी, वो है Which nation announced a snap national lockdown after one locally transmitted COVID-19 case was detected in the nation in 6 months? तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा नेशन यानी कि कौन सी कंट्री है जिन्होंने कि एक स्नैप नेशनल लॉकडाउन अनाउंस किया है, और ये लॉकडाउन इसलिए अनाउंस किया गया है क्योंकि पूरे छः महीने के बाद दोबारा इनकी जो नेशन में है वो कोविड नाइन्टीन का एक पहला केस पाया गया है, तो इसीलिए जो है लॉकडाउन की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको चार नेशंस के नेम दिए गए हैं जिनमें से एक नेशन जो है इनका सही आंसर है। सबसे पहला है आपका ऑप्शन साउथ कोरिया, दूसरा है न्यूजीलैंड, तीसरा है इंडोनेशिया और चौथा है सिंगापुर। तो आप इसका सही आंसर हमें बताएंगे कहाँ, कमेंट सेक्शन में। तो हम वेट करें आपके सही आंसर का और इसके लिए मैं आपको तीन सेकंड का टाइम प्रोवाइड करूंगी और आपका जो तीन सेकंड का टाइम है वो शुरू होता है अब। I hope आप सबने इसका सही आंसर दिया होगा। Let's see इसका सही आंसर क्या है, और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी यानी कि न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने अगस्त 17, 2021 को इसका जो पहला केस है कोविड नाइन्टीन का छः महीनों के बाद जो पहला केस है वो पाया गया है, जिसके कारण इन्होंने इमीडिएटली न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट के द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई है कि तीन दिन का स्नैप नेशनल लॉकडाउन लगाया जाए, ठीक है, ताकि इस जो केस पे है वो काम किया जाए और इसको आगे फर्दर बढ़ने से रोका जा सके, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है यूनियन एक्सटर्नल मिनिस्टर जिनका नाम है doctor S Jaishankar will be presiding over two high level UNSC meetings in which city. तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि जो हमारे यूनियन एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं जिनका नाम है डॉक्टर एस जयशंकर, वो दो जो हाई लेवल के यूएनएससी मीटिंग्स हैं उनमें सिग्नेचर करने जा रहे हैं और कौन से सिटी में जो है ये मीटिंग होने वाली है। तो बेसिकली आपको घुमा फिरा के एक क्वेश्चन पूछा गया है कि ये जो मीटिंग है यूएनएससी के द्वारा, जिसमें आ, हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं डॉक्टर एस जयशंकर, वो भी भाग लेने वाले हैं। तो ये जो मीटिंग है वो कहाँ और किस सिटी में कराई जा रही है? तो यहाँ पर आपको चार सिटीज़ के ऑप्शन दिए हैं। सबसे पहली है लंदन, दूसरी है न्यूयॉर्क, तीसरी है मॉस्का मॉस्को, चौथी है रोम। तो आप आप इसका सही आंसर हमें बताएंगे कहाँ, कमेंट सेक्शन में। तो इसके लिए मैं आपको तीन सेकंड का टाइम प्रोवाइड करूंगी और आपका ये जो तीन सेकंड का टाइम है वो शुरू होता है अब। सो, आपका तीन सेकंड का टाइम खत्म हो चुका है। Let's see इसका सही आंसर क्या है और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी यानी कि New York. External affairs minister doctor S Jaishankar की अगर बात करें, उन्होंने अगस्त 17 2021 ये न्यूयॉर्क में गए और यहाँ पे जो दो हाई लेवल मीटिंग्स थी यूएनएससी के द्वारा कराई जा रही थी, उनमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया। ठीक है, उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है the world's second largest refurbished gene bank has been established in which nation. तो पूरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रिफर्बिश्ड जीन बैंक किस नेशन यानी कि किस कंट्री में इस्टाब्लिश किया जा रहा है, खोला जा रहा है? आपको यहाँ पर चार कंट्रीज के ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहले है श्रीलंका, दूसरी है इंडिया, चौथ तीसरी है मलेशिया और चौथी है म्यांमार। ठीक है, तो आप इसका सही आंसर में बताएंगे कमेंट सेक्शन में, जिसके लिए आपको पता ही है आपको तीन सेकंड का टाइम मिलेगा और इन तीन सेकंड के अंदर आपको इसका सही आंसर में कमेंट सेक्शन में बताना होता है। तो आपको जो ये तीन सेकंड का टाइम है वो शुरू होता है अब। सो, आपके तीन सेकंड खत्म हो चुके हैं। Let's see किन किन स्टूडेंट ने इसका सही आंसर दिया है और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी यानी कि इंडिया। तो जिन स्टूडेंट्स ने इसका सही आंसर लिखा है इंडिया, वो बिल्कुल सही है। तो union minister for agriculture and farmers welfare Narendra Singh Tomar, उन्होंने अगस्त 16 2021 को इनॉग्रेट किया है ये वर्ल्ड का second largest refurbished gene bank जो कि इंडिया में खोला जा रहा है और इस बैंक का नाम है नेशनल जीन बैंक। ठीक है, तो ये जो है बेसिकली न्यू दिल्ली में खोला जा रहा है और इसका जो नाम है न्यू दिल्ली की पूसा स्ट्रीट है, सिटी है, वहाँ पर ये खोला जा रहा है। ठीक है, तो अब जो है आपको इसके बारे में डिटेल में पता चल गया और आप कॉन्फिडेंट भी हो गए होंगे इस आंसर्स को लेके। तो यही जो स्ट्रेटेजी है आपने हर एक क्वेश्चन के साथ फॉलो करनी है कि आपको आंसर के बारे में ब्रीफ में पता हो ताकि आप उस आंसर को लेके हंड्रेड परसेंट श्योर हो सकते। ठीक है, तो अब नेक्स्ट आंसर देखते, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका।
और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, what is the reading of RBI first financial inclusion index 2021। तो यहाँ पर आपसे आरबीआई की फर्स्ट जो मतलब कि पहली जो फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स है उसके बारे में बात की गई, उसके बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पर आपसे उनकी रीडिंग के बारे में पूछा गया और इसमें आपको चार रीडिंग के ऑप्शंस दिए गए हैं। सबसे पहला है 53.9, दूसरा है 50.7, तीसरा है 40.8 और चौथा है 43.6। तो आप इसका सही आंसर हमें बताएंगे कमेंट सेक्शन में। तो आपका जो तीन सेकंड का टाइम है वो शुरू हो रहा है अब। सो, आपके तीन सेकंड ख़त्म हो चुके हैं और इस तरीके से क्वेश्चन पूछने का मेरा बस यही मोटिव है कि आपकी जो स्पीड है वो बन सके और साथ के साथ आपकी प्रैक्टिस भी होती रहे। सो, आपने ज़्यादा से ज़्यादा जो है आंसर्स अपने कमेंट सेक्शन में बताने, चाहे वो गलत हो चाहे वो सही हो, बट इससे क्या होगा आपकी स्पीड जो है उसमें इंप्रूवमेंट आएगी और साथ के साथ आपको जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा देर तक रिमाइंड रहेंगे। ठीक है, तो इसका आंसर देखते हैं और इसका आंसर है ऑप्शन ए यानी कि 53.9। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अगस्त 17 2021 को इंट्रोड्यूस किया है इसका पहला फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स, जिसकी जो है इम्प्रूवमेंट और इसकी जो मेजर पे है उस पर काम किया जा रहा है। ठीक है, और इसकी रीडिंग कुछ इस तरीके से, मतलब 53.9 इसकी रीडिंग है। अगर बात करें लास्ट से लास्ट ईयर मतलब कि 2017 की अगर बात करें तो उसकी जो रीडिंग थी वो कुछ इस तरीके से थी 43.4 और ये बढ़ के अब हो चुकी है 53.9, मतलब मार्च 2021 में, मतलब ये जो तीन साल का गैप है, तीन चार सालों का गैप है, इसमें इतना कवर अप हो गया है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, A wildfire broke out in which nation on August 16, 2021? तो यहाँ पर आपसे काफ़ी ही चर्चा में जो टॉपिक चल रहा है उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि कौन से नेशन यानी कि कौन से देश में अगस्त 16 2021 को वाइल्ड फायर लग गई और जिसके कारण काफ़ी नुकसान हुआ। आपको यहाँ पर चार नेशंस के ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहला है फ्रांस, दूसरा है जर्मनी, तीसरा है इटली और चौथा है यूके। तो आप इसका सही आंसर हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। देखते हैं कि आप कितने अवेयर हैं अपने इन सराउंडिंग में हो रही चीज़ों से और कितने अवेयर हैं अपने न्यूज़ से। ठीक है, तो आपका जो तीन सेकंड का टाइम है वो शुरू होता है अब।
सो, आपका तीन सेकंड का टाइम खत्म हो चुका है। लेट्स सी इसका सही आंसर क्या है और किन किन स्टूडेंट ने इसका सही आंसर दिया है। और इसका आंसर है ऑप्शन ए यानी कि France. A quick spreading wildfire broke out in France on August 16, 2021 और इसमें जो है अबाउट 100 किलोमीटर तक का जो मेडिटेरियन सिटी तोलान की अगर बात करें, इसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो चुका है और काफ़ी जो चीज़ें हैं वो जल के राख हो चुकी हैं और काफ़ी इन्वायरमेंट को भी डैमेज हुआ है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है when will ICC men's T twenty world cup 2021 begin. ठीक है, तो कब शुरू होने वाला है ICC men's T twenty world cup 2021? तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया और काफ़ी इंटरेस्टिंग ये क्वेश्चन है। तो इसका आंसर तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट से मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि बिल्कुल सही दें, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि काफ़ी चर्चा में जो है अब क्रिकेट का भी आ रहा है, टोक्यो ओलंपिक्स के बाद क्रिकेट की बातें हो रही हैं। तो ये जो क्वेश्चन है ऑफकोर्स है बनता ही है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी और आपके current affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहला है अक्टूबर फिफ्टीन को होने जा रहा है, या फिर अक्टूबर सिक्सटीन, या फिर अक्टूबर सेवनटीन, या फिर अक्टूबर एटीन। बट अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको क्लियर तो हो गया है कि ये जो है आपका जो टी ट्वेंटी का ये मैच होने जा रहा है मेंस का, आईसीसी का, ये जो है अक्टूबर के मंथ में होने वाला है। बट आपको एक पर्टिकुलर डेट बताने की कौन सी डेट को होगा ये शुरू। आपको मैं तीन सेकंड का टाइम दूंगी और इन तीन सेकंड के अंदर आप हमें इसका सही आंसर बताएंगे। तो आपका जो तीन सेकंड का टाइम है वो शुरू होता है अब। सो, आपका तीन सेकंड का टाइम खत्म हो चुका है। लेट्स सी आपने इसका आंसर क्या दिया है और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी यानी कि अक्टूबर 17। द इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जिसकी फुल फॉर्म, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है आईसीसी, तो इनका जो मैच है होने जा रहा है शुरू अक्टूबर 17 से। ठीक है, तो ये जो है आपको पता होना चाहिए और काफ़ी ये जो है इंटरेस्टिंग टॉपिक है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो ये चीज़ें भी आपको काफ़ी ज़्यादा पता होनी चाहिए क्योंकि आजकल जो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस है, मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स है वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड ही आ रहे हैं और काफ़ी क्वेश्चंस तो जो कि आपके एग्जामिनेशन में आएंगे ना वो टोक्यो ओलंपिक से ही आएंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है चीज़ें हुई हैं और काफ़ी चीज़ें जो कि पहली बार हुई हैं इंडिया के लिए। तो ये जो टॉपिक है काफ़ी चर्चा वाले हैं, तो इन टॉपिक पे भी आप एक बार प्रैक्टिस कर लेना और इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए हैं उनको भी आप एक बार रिवाइज करके ज़रूर देख लेना। और साथ के साथ सबसे इंपॉर्टेंट, जब भी मैं आपको रोज़ के रोज़ जो ये current affairs से रिलेटेड टॉपिक करवाती हूँ, क्वेश्चंस करवाती हूँ, आप इन्हें रोज़ के रोज़ रिवाइज कीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस होगी, साथ के साथ आपको ये क्वेश्चन ज़्यादा देर तक याद रहेंगे और आपको पता होगा कि कौन से क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और कौन से क्वेश्चन आपको करने चाहिए। ठीक है, तो आई होप आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा और साथ के साथ आप अपने current affairs से रिलेटेड जितने भी टॉपिक है उनकी प्रैक्टिस अच्छे ढंग से कर पाएंगे, ठीक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट, अगर आपको current affairs से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है या फिर कोई भी क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो आप हमें डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर पे, जो कि आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके भी आप हमारे ये नंबर देख सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट, अगर आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन या फिर किसी भी नोटिस से अपडेटेड रहना है तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं Instagram पे, या फिर ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम जहाँ व्हाट्सएप ग्रुप पे, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी अपने इन current affairs से अपडेट रहने में और साथ के साथ गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन आ रही है उनसे भी अपडेटेड रहने में। So thank you so much for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।